Hello brilliant students, this time we are doing for class 7, exercise 11.3, question number 12, chapter का नाम है, perimeter and area. Question में क्या है, let us see, the circumference of a circle is 31.4 cm, हमें circumference, जो है, ये length, boundary, circle की, ये मिली हुई है, 31.4 cm, find the radius and the inner, sorry, find the radius, हमें radius पता करनी है, and the area of the circle, हमें एक तो radius पता करनी है, जो ये radius है, और एक हमें पता करना है, इसका area, ये जितना area अंदर आ रहा है, ठीक है, पाई की वैलियो हमें 3.14 लेनी है, तो चलिए करते हैं इसको, in the circle, radius हमारे पास नहीं है, our centimeter हम let कर लिए, कर लिते हैं, और circumference, is equal to 31.4 centimeter आपको मिली हुई है, तो circumference का फार्मना क्या होता है, तो पाई आप, 31.4, आर इस गल्टू क्या होगा, 31.4 अपॉन में 2 पाई, जो इदर multiply में है, इदर आके, डिवाइड में आ जाएंगे, 31, पॉइंट का हटा निचे 10 आ गया, 2 multiply pi, pi 314, 3.14 होता है, तो इसकी decimal यहाँ पे था, तो दो डिजित 3 decimal के बाद, तो उसका 100 उपर हमने लिख दिया, ठीक है, 314 से 314 कट गया, 10 से 10 कट गई, 21,000, 25,000, तो आर हमारे पास, गट हुई है, 5 centimeter, तो एक answer हमारा यह हो गया, ओके, next हमें पता करना है, इसका area, area के लिए हमें चाहिए, radius, वो हमें अब लेबल हो गई, फार्मला है, pi r square, pi की value again, 3.14, r square है, तो दो बार हम 5 multiply 5 करेंगे, इसकी calculation करते हैं, 314 को, 5, 5, 0, 25 से multiply करेंगे, 5, 4, 0, 20, 2, 5, 0, 5, 2, 7, 5, 3, 0, 15, 2, 4, 0, 8, 2, 2, 0, 2, 1, 0, 2, 2, 3, 0, 6, 0, 8, 7, 15, 1, 1, 1, 5, 6, 2, 8, 6, 1, 7, 7, 8, 5, 0, आपका ये आ रहा है, आंसर, decimal के बाद, दो डिजिट है, तो दो डिजिट के पहले, decimal यहा लगा देंगे, और ये, ऐसे लिखेंगे, हमारा आंसर हो गए, ओके स्टूडेंट्स, हाँ, यूनिट, तो जरूर लिखनी है, ठीक है, तो स्टूडेंट्स, इस तरह के से हमने, ये कोस्चन कर लिया, इस कोस्चन में, हमारे पास, रेडियस नहीं थी, सिरफ सरकंफ्रेंट्स दे रही थी, सरकंफ्रेंट्स से हमने क्या किया, रेडियस निकाल ली पहले, पाई की वाले 3.14 ली थी, और फिर रेडियस हमें अब लेबल हो गई 5 cm हमने फिर एरिया निकाला पाई आर स्क्वेर वैल्यू पूट करके कैल्कुलेशन करके डेश्मन के दिरूद ध्यान दीजिएगा okay thank you students for watching your own video please don't forget to like subscribe share comment please look at it properly and we will meet in the next video with the next question